हेलो एवरीवन, मैं हूं डॉक्टर सुरभि सोलंकी और आप देख रहे हैं मेरा चैनल डॉक्टर सुरभि की प्रेगनेंसी टिप्स। अगर अनचाही प्रेगनेंसी हो जाती है जिसे हम कंटिन्यू नहीं कर सकते तो उसके बाद उसे अबॉर्ट कैसे किया जा सकता है घर पर, ये मैं आपको इस वीडियो में बताने वाली हूँ। स्पेशली ये वीडियो अनमैरिड कपल्स के लिए काफ़ी यूजफुल रहेगा क्योंकि उनके केस में अगर यंग एज में प्रेगनेंसी हो जाती है तो कई बार सोशल प्रेशर की वजह से ऐसे लोग, ऐसी लड़कियां या ऐसे कपल्स अपने पेरेंट्स को भी नहीं इन्फॉर्म कर सकते और उनको बिल्कुल पता नहीं होता है कि उन्हें क्या करना चाहिए। तब वो नेट पे सर्च करते हैं कि घरेलू उपाय क्या हैं जिससे कि हम बच्चे को अबॉर्ट कर लें और किसी को पता भी ना चले। तो इसमें जो सही जानकारी है वो मैं आपको इस वीडियो में देने वाली हूँ। मैं आपको वो सही मेथड भी बताऊंगी जिससे आप घर में अबॉर्शन कर सकते हैं। सबसे पहले जो गलत तरीके हैं जो बहुत प्रचलित हैं उनके बारे में मैं आपको बता दूं। देखिए, कई लोग आपसे कहते हैं कि कोई गर्म तासीर की चीज़ खा लो या कच्चा पपीता खा लो या कच्चा अनानास खा लो तो उससे आपका गर्भपात हो जाएगा और ब्लीडिंग स्टार्ट हो जाएगी और आपका अबॉर्शन हो जाएगा। मैं आपको वार्न करना चाहती हूँ कि कोई भी ऐसे तरीके जो आपको नेट पे या किसी भी यूट्यूब वीडियो में देखने को मिलते हैं कि आप घर पे ये कोई घरेलू चीज़ खा के, कोई फल खा के या कोई और गर्म तासीर का मसाला या कोई और चीज़ खा के आप अपना गर्भपात कर सकते हैं, तो ऐसा करने की कोशिश बिल्कुल मत कीजिएगा। क्यों मत कीजिएगा वो भी मैं आपको बता दूं। इसमें क्या होगा कि अगर आपने ऐसा कुछ ले भी लिया और आपकी ब्लीडिंग स्टार्ट भी हो गई तो उसमें कहीं गारंटी नहीं है कि आपका अबॉर्शन हो जाएगा। हो सकता है सिर्फ आपको ब्लीडिंग हो और बच्चा जो है वो अंदर ग्रो करता रहे, बढ़ता रहे। अब उसके बाद क्या होता है कि आपकी प्रेगनेंसी बढ़ती जाती है दो महीने तीन महीने, और आपको जब बाद में पता चलेगा कि अभी तक भी पीरियड नहीं आया है एक्चुअल वाला और अभी भी आप प्रेग्नेंट हैं, तो इतनी लेट स्टेजेस में फिर आपको पता चलेगा, उसमें आपकी सेहत के लिए बहुत नुकसान है। अगर बॉयज़ देख रहे हैं तो भाई अपनी गर्लफ्रेंड्स को आप रिस्क में मत डालिए उनकी लाइफ को। ये प्रेगनेंसी का जो इशू है बहुत ही सीरियस होता है, इसको लाइटली नहीं लिया जा सकता। उसकी हेल्थ को, if you really care for your girlfriends, तो प्लीज़ इस तरीके के कोई काम मत कीजिए जिससे कि आपकी गर्लफ्रेंड में अनवांटेड प्रेगनेंसी हो जाए और फिर जो मेंटल टेंशन होती है, कई लोग सुसाइड की सोचने लग जाते हैं, कई लोग इस तरीके के खतरनाक तरीके अपनाने लग जाते हैं। अभी रिसेंटली एक किस्सा हुआ था जिसमें कि एक कपल ने खुद ही ट्राई किया था, यूट्यूब के किसी वीडियो को देख के डीएनसी करने के लिए ट्राई किया था एंड she was hospitalised, उस लड़की को हॉस्पिटलाइज करना पड़ा था। तो सही जानकारी होना ज़रूरी है। एंड तक इस वीडियो को ज़रूर देखिए अगर आप if you care for your girlfriend. और लड़कियों, अगर आप आपको अपनी सेहत का ख्याल रखना है, कोई भी ऐसा काम नहीं करना है जिससे आगे चल के दिक्कत आए। तो प्रेगनेंसी जो होती है बहुत सीरियस इशू होता है। सेक्स या सेक्सुअल रिलेशनशिप प्लेजर देता है, ठीक है, लेकिन उसके जो कॉन्सिक्वेंसेस होते हैं वो लड़की को भुगतने पड़ते हैं क्योंकि उनकी सेहत पे बात आती है। आपको क्या करना है कि आपको अपने पीरियड की डेट पे ध्यान देना है। पहली चीज़ जो आपको ध्यान रखनी है वो ये है कि आपको जल्द से जल्द पता चल जाए अगर प्रेगनेंसी हो गई है। तो अगर आपके एक्सपेक्टेड डेट पे पीरियड नहीं आता है तो उसके बाद सिर्फ एक हफ्ता रुकिए। एक हफ्ते तक भी अगर पीरियड नहीं आता है तुरंत प्रेगनेंसी टेस्ट कीजिए। प्रेगनेंसी टेस्ट किट्स जो होती हैं जैसे कि प्रेगा न्यूज़ और भी कई ब्रांड्स आते हैं, ये आपको आपके नज़दीकी मेडिकल स्टोर पे 30 से 50 रुपए के बीच में मिल जाएंगे। उसको घर पे लाइए, प्रेगनेंसी टेस्ट कीजिए। टेस्ट कैसे करते हैं उस पर पूरी एक प्लेलिस्ट है मेरी प्रेगनेंसी टेस्ट इन हिंदी करके, उसको आप देख सकते हैं, उससे आपको जानकारी मिल जाएगी। टेस्ट कीजिए, पॉजिटिव आता है तो आपको तुरंत अबॉर्शन के लिए ट्राई वहाँ पे करना है। कैसे करना है देखिए, अगर आपका जो लास्ट पीरियड था उसका जो फर्स्ट डे था उससे लेके अभी तक खाली 49 डेज ही हुए हैं तो आप दवाइयों के द्वारा घर पर अबॉर्शन कर सकते हैं। ये जो दवाइयाँ होती हैं जैसे कि एमटीपी किट के नाम से आती है, एक अनवांटेड किट के नाम से आती है, इस तरीके की एक मिफेजेस्ट किट के नाम से आती है। ये जो दवाइयाँ होती हैं ये पांच गोलियों का एक पत्ता होता है। यहाँ पे आप कंफ्यूज मत करिएगा, जो अनवांटेड 72 या आईपिल वगैरह आती हैं वो अबॉर्शन के लिए नहीं होती हैं। जो सिंगल गोली लेनी होती है वो इमरजेंसी कॉन्ट्रासेप्शन के लिए होती है, यानी कि अगर गलती से अनप्रोटेक्टेड सेक्सुअल इंटरकोर्स होता है तो उसके बहत्तर घंटों के यानी कि तीन दिन के अंदर आपको आईपिल या अनवांटेड 72 लेनी होती है, तो उससे आपकी प्रेगनेंसी नहीं होती है। तो जो ये किट्स आती हैं जो मैंने आपको बताई, इसमें पांच गोलियां होती हैं एक पत्ते में। एक मिफेप्रिस्टोन की बड़ी गोली होती है, बाकी मीजोप्रोस्ट की चार छोटी गोलियां होती हैं। वो आपको सही तरीका क्या है उन दवाइयों को लेने का, उसके लिए मैं आपको वीडियो का लिंक आपको आई कार्ड में प्रोवाइड करा दूंगी, आई बटन में आप उसमें देख लीजिएगा, और एंड स्क्रीन में भी उसका लिंक प्रोवाइड कराऊंगी और डिस्क्रिप्शन में भी उस वीडियो का लिंक मैं आपको प्रोवाइड करा दूंगी, जिसमें आप जान सकते हैं कि सही तरीके से कैसे अबॉर्शन होता है, उन दवाइयों को कैसे खाना होता है और किस तरीके से उसको यूज़ किया जाता है। तो ये जो किट है ये यूज़ करके ज़रूर अबॉर्शन हो सकता है। हालांकि एक आप किसी अच्छे गायनेकोलॉजिस्ट के पास जाइए, डरिए मत, घबराइए मत, घर में बैठे रहेंगे प्रेगनेंसी ग्रो करती रहेगी, जान पे बात आएगी, आगे चल के बहुत दिक्कत हो सकती है। जितनी जल्द से जल्द आप अपनी प्रेगनेंसी को डायग्नोज कर लें और उतने जल्द से जल्द आप डीएनसी भी करा सकते हैं। आप किसी अच्छे ऑथराइज्ड, किसी अच्छे डॉक्टर के पास जाके कराइए, घबराने की कोई ज़रूरत नहीं है। जब ये सीरियस प्रॉब्लम आपके साथ हो गई है तो आपको थोड़ा बाहर निकलना पड़ेगा, घर में बैठे बैठे करने की कोशिश मत करिए। अब डरिए मत, डर के क्या होगा, अब आपकी जान पे बात बनेगी अगर आप सही से उसको हैंडल नहीं करेंगे सिचुएशन को। तो इसलिए without any hesitation, without any fear, without any guilt भी मैं कहूँगी, प्लीज़ गिल्टी फील करने की भी कोई ज़रूरत नहीं है। अपना आप जाके, ये गिल्ट में लोग मर जाते हैं इसी चीज़ को डर के मारे कि किसी को बताना नहीं है और घर पे अपना कुछ ट्राई करते हैं और फिर सीरियस हेल्थ इश्यूज हो जाते हैं। तो आपको अच्छे किसी डॉक्टर के पास जाइए, किसी गायनेकोलॉजिस्ट के पास जाइए, वो आपको देखेंगे जैसी आपकी सिचुएशन होगी। डीएनसी से भी डरने की कोई ज़रूरत नहीं है, पंद्रह मिनट में डीएनसी हो जाती है, घर भेज दिया जाता है आपको। इंडिया में अबॉर्शन लीगल है, कोई भी इलीगल बात नहीं है। एक सवाल मेरे पास यंग लोगों से आता है कि अगर हमने सिर्फ एक बार सेक्सुअल इंटरकोर्स किया है तो क्या प्रेगनेंसी हो सकती है? बिल्कुल हो सकती है। आपने सिर्फ एक बार सेक्सुअल इंटरकोर्स किया है तो भी प्रेगनेंसी हो सकती है। अनप्रोटेक्टेड इंटरकोर्स बिल्कुल नहीं करना चाहिए। आप लोग दूसरा जो मेथड आजकल बहुत कॉमन हो गया है कि अगर सोचते हैं कि आई पिल ले लेंगे हम या अनवांटेड 72 के एक गोली ले लेंगे बहत्तर घंटों के अंदर और हम अनप्रोटेक्टेड इंटरकोर्स करते हैं, तो ये बिल्कुल एक गलत ट्रेंड है, ऐसा बिल्कुल नहीं होना चाहिए। आई पिल अनवांटेड 72 ये फेल भी हो सकते हैं, 90% इनका सक्सेस का रेट होता है, 10% चांसेस प्रेगनेंसी के फिर भी रहते हैं। तो इस तरीके की लापरवाही नहीं करनी चाहिए। आप जब भी सेक्सुअल इंटरकोर्स करें ऑलवेज यूज़ कॉन्डम्स। कॉन्डम्स आपको जो सेक्सुअली ट्रांसमिटेड डिजीजेस होती हैं उनसे भी बचाते हैं। फीमेल पार्टनर जो होती है उसकी हेल्थ के लिए बहुत ज़रूरी है कि हमेशा कॉन्डम्स यूज़ किए जाएं। विदाउट कॉन्डम्स कभी भी सेक्सुअल इंटरकोर्स ना कीजिए। लड़कियों अपने आप पीरियड का ध्यान रखिए, आपका पीरियड अगर मिस हो जाता है तो बिल्कुल कॉशियस रहिए, सिर्फ एक हफ्ता वेट करिए और उसके बाद प्रेगनेंसी टेस्ट कीजिए। तो लास्ट में एक बार मैं आपको मेन पॉइंट्स जो इस वीडियो के हैं वो मैं आपको बता देती हूँ। पहली चीज़, आपको किसी भी अनऑथराइज्ड पर्सन के चक्कर में नहीं पड़ना है, किसी भी झोला छाप डॉक्टर के चक्कर में नहीं पड़ना है, पहली चीज़। दूसरी चीज़, इंटरनेट से या यूट्यूब से कोई भी नुस्खा देख लिया, कोई फ्रूट खा लिया, आ, कोई मसाला खा लिया, इस टाइप का कुछ नहीं करना है। उसमें अगर आपको ब्लीडिंग हो भी गई उसकी गर्मी की वजह से तो भी बच्चा अंदर चिपका रहेगा, बढ़ता रहेगा, आपकी प्रेगनेंसी ग्रो करती रहेगी। आगे चल के क्या करोगे, जितनी देर होती जाएगी उतना उसको डील करना मुश्किल हो जाएगा। तो ये दो काम तो बिल्कुल मत करना। तीसरी चीज़, अपने पीरियड्स का ध्यान रखना। जैसे ही पीरियड डिले होते हैं तो एक हफ्ते बाद तुरंत प्रेगनेंसी टेस्ट करना, तुरंत उसका डायग्नोसिस बनाना, प्रेगनेंसी है तो तुरंत एक्शन लेना है, क्योंकि अगर 49 डेज ही हुए हैं आपके लास्ट पीरियड के फर्स्ट डे से तो आप दवाइयों द्वारा अबॉर्शन करा सकते हैं। अगर उससे देर हो गई है तो आप डीएनसी करा सकते हैं। डीएनसी में भी चिंता की कोई बात नहीं होती है, 15 मिनट का प्रोसीजर होता है, आप उसके बाद घर जा सकते हैं। अच्छे डॉक्टर से मिलिए, जो भी आपके नज़दीकी जो भी गायनेकोलॉजिस्ट हों, किसी अच्छे गायनेकोलॉजिस्ट से आप जाके मिलिए और उनसे बात करिए और अपना अबॉर्शन जो है अच्छी जगह से करवाइए। तो होपफुली इस वीडियो में जो मैंने आपको जानकारी दी होगी वो आपको कुछ यूज़फुल लगी होगी, काम की लगी होगी। अगर अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। सब्सक्रिप्शन के साथ साथ जो वो बेल आइकन है ऑल के ऑप्शन के साथ, उसको भी ज़रूर प्रेस कर दीजिएगा ताकि मैं मेरे आने वाले यूज़फुल वीडियोज़ प्रेगनेंसी से रिलेटेड जो हैं उनके नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिलते रहे। मेरे चैनल को सपोर्ट करने का एक और तरीका है, आपको ब्लू ज्वाइन बटन प्रेस करके चैनल के मेंबर बन सकते हैं। गोल्ड मेंबरशिप ज़्यादा एक्सपेंसिव नहीं है, खाली फिफ्टी नाइन रुपीज़ उसका चार्जेस होते हैं। तो इस तरीके से भी आप चैनल को सपोर्ट कर सकते हैं। मैं आपसे मिलूंगी अपने अगले वीडियो में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए।